Estonia, Latvia, Lithuania, ये सारे देश सुने सुने से तो लगते हैं, पर है कहाँ? riga की खाड़ी कौन से सागर में पड़ती है? क्या फिनलैंड baltic nation है या नहीं? बाल्टिक कंट्री का हिस्सा फिनलैंड है या नहीं? ये बहुत सारे क्वेश्चन हमारे दिमाग में उठते रहते हैं और इन क्वेश्चनों का आंसर आज आप मेरे साथ पाने वाले हैं। मैं हूं टीटू और आपका बहुत बहुत स्वागत कर, करता हूं t2classes में। तो चलिए आज मेरे साथ शुरू करते हैं हमारा वर्ल्ड मैप सीरीज़ का एक टॉपिक, बाल्टिक देश, baltic countries. तो देखिए मैप में आपको जो ये हिस्सा दिख रहा है यह है हमारा यूरोप का उत्तरी हिस्सा। यूरोप के उत्तरी हिस्से में यह है हमारा स्कैंडिनेवियन पेनिनसुला। जो भाग तीन तरफ से समुद्र से घिरा होता है उसे पेनिनसुला बोलते हैं। देखिए ये इधर से तीन तरफ से समुद्र से घिरा हुआ आपको दिख रहा है, तो यही है हमारा स्कैंडिनेवियन पेनिनसुला। और इस पर पड़ते हैं दो देश, कौन कौन से पड़ते हैं? नॉर्वे और स्वीडन। उनके बारे में हम कभी और बात करेंगे। और बीच में जो आपको सागर दिख रहा है ये है हमारा कौन सा सागर है? ये baltic sagar है, ठीक है, baltic sagar है। यहाँ पे हमारा नॉर्थ सागर है, यहाँ पे हमारा जूटालैंड पेनिनसुला है जो कि यहाँ पे देश है डेनमार्क, और यहाँ पे हमारे तीन देश पड़ते हैं। इधर हमारा पड़ता है फिनलैंड। तो ये इस क्षेत्र की आज हम चर्चा करने वाले हैं। इन्हीं क्षेत्र में से कहीं कोई क्षेत्र पाया जाएगा जिन्हें हम बाल्टिक देश कहेंगे। ये baltic sagar है, इसके आसपास के जो देश हैं उन्हें बाल्टिक देश बिल्कुल नहीं कहते हैं। बहुत से लोगों को डाउट होता है। तो चलिए शुरू करते हैं बाल्टिक देश। तो देखिए जैसा मैंने आपको बताया था, ये दिख रहा है आपको baltic sagar, और इस baltic sagar के किनारे, पूर्वी किनारे पर तीन देश आपको जो दिखाई दे रहे हैं, ये वाले तीन देश। देखिए baltic sagar से सीमा बनाने वाले तो आपको बहुत सारे देश यहाँ पर दिखाई दे रहे होंगे। स्वीडन है, फिनलैंड है, इधर पोलैंड भी आपको मिलेगा, जर्मनी मिलेगा, इधर डेनमार्क मिलेगा, रशिया भी बॉर्डर बनाता है baltic sagar से। लेकिन ये ये सारे जो बॉर्डर बनाने वाले देश हैं ये बाल्टिक देश नहीं कहलाते हैं, baltic nation नहीं कहलाते हैं, ठीक है। बाल्टिक देश जो कहलाते हैं, baltic nation जो कहलाते हैं, बाल्टिक राज्य जो कहलाते हैं, वो तीन ही देश कहलाते हैं। हालांकि वो तीन देश भी baltic sea से सीमा हमारी बनाते हैं। उन तीन देशों का नाम है Estonia, Latvia और Lithuania. मैं ऊपर से नीचे जा रहा हूँ, देखिए तीन देश आपको दिख रहे होंगे, Estonia, Latvia और Lithuania. इन तीनों देशों को ही मिलाकर एक साथ हम बोलते हैं बाल्टिक देश। क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये देखिए तीनों देश पहली बात तो baltic sea से सीमा बनाते हैं, दूसरा ये तीनों देश पहले ussr का हिस्सा होते थे 1991 से पहले। उसके बाद ये देशों ने अपनी एक राज्य सरकार बनाई और अपने आप को अलग कर लिया ussr से। तो अब ussr से अलग कर लिया तो ये तीनों देश एक साथ कहलाने लगे बाल्टिक देश, ठीक है। और बाल्टिक देश में जो आपको ये Estonia दिख रहा है, इसके ऊपर आपको मिलेगी गल्फ ऑफ फिनलैंड। ये गल्फ ऑफ फिनलैंड है, गल्फ ऑफ फिनलैंड है। ये latvia, latvia की कैपिटल है riga और यहीं पे है riga की खाड़ी, गल्फ ऑफ riga, ठीक है। और ये है Lithuania. एक एक, एक करके हम जानेंगे कि ये कहाँ कहाँ पे सीमा बना रहे हैं। अभी आप याद रखिए कि जब भी आपके सामने आता है बाल्टिक देश तो ये सारे देश आपके दिमाग में नहीं आएंगे। फिनलैंड बाल्टिक देश नहीं है, स्वीडन बाल्टिक देश नहीं है, डेनमार्क भी बाल्टिक देश नहीं है। बाल्टिक देश मतलब E L L, E L L, Estonia, Latvia और Lithuania, Estonia, Latvia और Lithuania.
यहाँ से एक मैप मिसिंग हो गया है, चलिए कोई बात नहीं। देखिए ये अब हम देख लेते हैं, ये बाल्टिक, ये बाल्टिक सी। आई होप आपके पास में एक ग्लोब या फिर एटलस है जिसके साथ, जिसमें देखकर आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं। ये देखिए बाल्टिक सी आपको दिख रहा है, बाल्टिक सी, और बाल्टिक सी में ऊपर की तरफ दिख रहा है आपको गल्फ ऑफ बोथनिया, यह है गल्फ ऑफ बोथनिया। इधर हमारा देश है स्वीडन, इधर हमारा देश है फिनलैंड। फिनलैंड को जो है झीलों का देश भी कहा जाता है, बहुत सारी छोटी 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 झीलें हैं इसमें, ठीक है। फिनलैंड, स्वीडन, यहाँ पे आपको दिखेगा डेनमार्क, डेनमार्क, ठीक है जी। यहाँ पे दिखेगा आपको नॉर्थ सी, और ये दिखेगा आपको बाल्टिक सी, और यहाँ पे मिलेगा आपको कौन सी स्ट्रेट, ये एक स्ट्रेट है, यहाँ पे दोनों सागर आपस में मिल जाते हैं। नीचे आपको मिलेगा जर्मनी, पोलैंड, जर्मनी, पोलैंड, और यहाँ पे जो तीन देश आपको ये मिलेंगे, ये तीन देश ही हैं बाल्टिक सी। ये बाकी जो जितने देश मैंने आपको बताए जानकारी के लिए बताया, इनमें से कोई भी बाल्टिक देश नहीं है। बाल्टिक देश हैं तीन, कौन कौन से? Estonia, Estonia की कैपिटल है Tallinn, T A double L I N N, Tallinn Estonia की कैपिटल है। Estonia कहाँ कहाँ सीमा बनाता है? तो देखिए Estonia का एक बॉर्डर इधर जुड़ा हुआ है रशिया के साथ। रशिया और Estonia के बीच में एक लेक है जिसका नाम है लेक पेपिस, ये आपको याद दिख रहा होगा यहाँ पे, lake Peipus, P E I P U S, lake Peipus, Pepsi से याद रखिए, पेप्सी लेक। ये लेक पेपिपस कहाँ पे है? रशिया और Estonia के बीच में है। Estonia के ऊपर हमारी गल्फ ऑफ फिनलैंड है, इधर हमारी गल्फ ऑफ रीगा है, नीचे जो देश है वह है latvia, नीचे जो देश है हमारा Estonia के वह है latvia, latvia की कैपिटल है रीगा। जो latvia है उसकी कैपिटल है रीगा। और latvia से सीमा बनाने वाले देश देखें तो आपको मिलेगा यहाँ पे Estonia, रशिया, बेलारूस मिलेगा जिसकी कैपिटल है हमारी Minsk, M I N S K Minsk, Belarus की कैपिटल है मिन्स्क। और latvia से सीमा बनाने वाले ये तीन ही देश हैं, बेलारूस, रशिया, Estonia, और चौथा हमारा है Lithuania, चौथा हमारा है Lithuania. और ये सारे के सारे देश बाल्टिक सी से तो सीमा बनाते ही हैं। उसके बाद देखिए Lithuania, Lithuania की जो कैपिटल है वो बाल्टिक सी के किनारे पे या सी शोर पे या समुद्री किनारे पे स्थित नहीं है। बाकी जो बाल्टिक देश दो थे कौन कौन से, Estonia और latvia, उनकी जो राजधानियाँ थीं टैलिन और रीगा, वो जो है बाल्टिक सी पे ही किनारे पे ही स्थित थी। लेकिन जो Lithuania है उसकी कैपिटल है विलिनिस, विलिनिस जो है वो बाल्टिक सी के किनारे पर स्थित नहीं है। इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है ये। जो जो Lithuania है, Lithuania अपनी सीमा किस किस से बनाता है? तो देखिए जो आपको छोटा सा हिस्सा दिख रहा है यहाँ पे, ये एक्सक्लेव है किसका? रशिया का। ये रशिया का एक्सक्लेव है। ये है क्लिंगार्ड, क्लिंगार्ड जो है ये रशिया का ही हिस्सा है। तो जो हमारा Lithuania है वो रशिया से भी सीमा बनाता है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, Lithuania जो है वो रशिया के साथ भी सीमा साझा करता है। ये वाला हिस्सा रशिया का ही है, हालांकि रशिया से बहुत दूर है, रशिया यहाँ पे है, लेकिन ये रशिया का ही है। कौन सा? क्लिनिंगार्ड जो है ये रशिया का ही हिस्सा है। तो Lithuania जो है रशिया से सीमा बनाता है।
पोलैंड से सीमा बनाता है, बेलारूस से सीमा बनाता है और latvia से सीमा बनाता है, और बाल्टिक सागर से तो जुड़ा हुआ है ही है। तो ये तीनों के तीनों देश मिलके बन जाते हैं baltic nation. ठीक है जी, ये तीनों देश हैं baltic nation. ऊपर से नीचे देखें तो Estonia, latvia और Lithuania. कोई ट्रिक याद नहीं रखनी है, आप मेरे साथ साथ तीन चार बार बोलेंगे आपको याद आ जाएंगे। ये अगर यूरोप का देखेंगे तो आप उत्तरी मैप है, ये हमारा स्कैंडिनेवियन पेनिनसुला है, ये हमारा फिनलैंड है, यहाँ पे व्हाइट सागर मिलेगा आपको, यहाँ पे नॉर्वेजियन सी मिलेगा, यहाँ पे नॉर्थ सी मिलेगा, और यहाँ पे क्या मिलेगा, यहाँ पे हमारा baltic sea है। ठीक है, घबराने की जरूरत नहीं है, सारे सागर मैं आपको पढ़ाऊंगा। ठीक है, बाल्टिक सागर भी मैं आपको डिटेल में पढ़ाऊंगा। ये जो तीन देश यहाँ पे आपको दिख रहे हैं, नीला, लाल और पीला, यही है नीला, लाल और पीला। कौन कौन से? Estonia, latvia और Lithuania. तो बाल्टिक देश कितने देश हैं? मैंने आपको बताया तीन ही देश बाल्टिक देश कहलाते हैं। कहाँ पे हैं वो? यूरोप के नॉर्थ में है, नॉर्थ यूरोप में स्थित है तीन देश, वही कहलाते हैं बाल्टिक देश। ये नॉर्थ यूरोप है, ये नॉर्थ यूरोप में तीन देश स्थित है। ठीक है, कौन कौन से? Estonia, latvia और Lithuania. Estonia, latvia और Lithuania. और ये कहाँ पे हैं? ये eastern coast of Baltic sea के ईस्टर्न कोस्ट पे हैं। ये baltic sea है, ये उसका ईस्टर्न कोस्ट है, वहीं पे है तीनों देश। ठीक है, जानने वाली बात यह है कि ये तीनों देश जो हैं वो नाटो का हिस्सा है, नाटो का हिस्सा है तीनों देश। ठीक है, नाटो का हिस्सा है, बॉर्डर रशिया से शेयर करते हैं, हिस्सा नाटो का है, इंपॉर्टेंट फैक्ट। यूरोपियन यूनियन का भी हिस्सा है तीनों ही देश। कौन कौन से? Estonia, latvia और Lithuania, जो कि बाल्टिक देश हैं, वो नाटो और यूरोपियन यूनियन दोनों का हिस्सा है, तीनों के तीनों देश। और तीनों देशों में यूरो यूरो करेंसी जो है तीनों देशों की वो यूरो है, यूरो करेंसी है। ठीक है, और ये 1991 से पहले तीनों के तीनों देश किसका हिस्सा हुआ करते थे? ussr का हिस्सा हुआ करते थे। उसके बाद ये अलग देश बन गए हैं 1991 के बाद, जब ussr का विघटन हो गया। सबसे पहले हम जानेंगे Estonia के बारे में। सबसे ऊपर वाला जो था यही था Estonia. चलिए Estonia के बारे में दो चार बातें जान लेते हैं। तो Estonia एक डेवलप्ड कंट्री है, ठीक है, और यूरोप में हम अगर देखें तो सबसे ज़्यादा फास्ट फास्ट फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी है यूरोप की। कौन? Estonia. और यहाँ पे बहुत सारे टूरिस्ट आते हैं, जितनी इसकी पॉपुलेशन है उससे भी ज़्यादा टूरिस्ट हर साल आते हैं। ऐसे देश में, ऐसे दुनिया में इक्यावन ही देश हैं जहां उनकी पॉपुलेशन से भी ज़्यादा टूरिस्ट आते हैं। कौन कौन से हैं वो आप गूगल करके देखिएगा, उनमें से एक Estonia भी है। इसकी करेंसी जैसे मैंने आपको बताया यूरो है। इसकी कैपिटल मैं आपको बता चुका हूँ टैलिन है, जो कि किनारे पर स्थित है किसके? baltic sea के, बाल्टिक सागर के किनारे पर किनारे पर स्थित है। And it is one least crowded country in the Europe. यहाँ पे जनसंख्या बहुत ही कम है और लीस्ट क्राउडेड एरिया है यूरोप का, one of the least crowded area in the Europe. कौन सा देश? Estonia. उसके बाद हमारा latvia, जो बीच वाला देश हमने देखा था, देखिए ये है latvia, ये है latvia जिसकी कैपिटल थी riga, और यहाँ पे थी riga की खाड़ी, gulf of riga.
Latvia, तो latvia जो है वो मेंबर है OECD का। OECD क्या होता है? OECD पर हम एक वीडियो बनाएंगे, इसमें 35 देश हैं। अभी आप इतना जान लीजिए कि OECD, the Organisation for Economic Cooperation and Development, the Organisation for Economic Cooperation and Development, OECD की फुल फॉर्म है the Organisation of Economic Cooperation and Development. इसमें कुल मिला के 35 देश हैं और 35 देश वो हैं जहाँ पे ह्यूमन इंडेक्स जो है, human index, human development index HDI जो बहुत हाई है, बहुत हाई इनकम है उन देशों की। जैसे हमारे जापान मिलेगा आपको, ये तीनों, ये हमारा latvia मिलेगा, अमेरिका मिलेगा, ये सब देश जो हैं जो हाई हाई देश हैं, देश के विकसित विकसित टाइप देश हैं जहाँ पे ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स बहुत ज़्यादा है। नॉर्वे है, स्वीडन, ये सब OECD का हिस्सा है। जानने वाली बात यह है कि इंडिया OECD का हिस्सा नहीं है, चाइना भी नहीं है, रशिया भी नहीं है, ब्रिक्स में से भी कोई भी कंट्री जो है वो OECD का हिस्सा नहीं है। कुल मिला के OECD में 35 देश हैं, जिनमें से दो बाल्टिक देश हैं। पहला है हमारा latvia, इससे पहले जो हमने पढ़ा था Estonia, वो OECD का हिस्सा नहीं था। latvia जो है वो OECD का हिस्सा है, मेंबर ऑफ OECD। मैं आपको बता ही चुका हूं कि latvia की कैपिटल riga है, जो baltic sea के किनारे पर स्थित है riga, और वहीं पर है riga की खाड़ी। और riga को हम कहते हैं पेरिस ऑफ द नॉर्थ, दक्षिण उत्तर की पेरिस भी कहा जाता है riga को, ठीक है। latvia की कैपिटल है riga। अगला हमारा देश है Lithuania. अगला हमारा देश कौन सा है? Lithuania सबसे दक्षिणतम देश है। देखिए यह है Lithuania, यह है Lithuania, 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 ये भी OECD का मेंबर है। कौन? Lithuania. First country to break away from USSR in 1991। 1991 में ussr का जब विघटन हुआ तो उससे कई सारे देश अलग हुए। उन कई सारे देशों में सबसे पहले जो अलग होने वाला देश था वो Lithuania ही था। सबसे पहले जो अलग होने वाला देश था Lithuania था। इसी ने क्रांति शुरू करी थी और उसे हम सिंगिंग singing revolution कहते थे। सिंगिंग रिवोल्ट, वहाँ पे लोग गाना गा के अपना विरोध प्रदर्शन किया करते थे। तो आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि singing revolution कौन से देश में, कौन से क्षेत्र में कब हुआ था, तो Lithuania ने ही किया था सिंगिंग रिवोल्यूशन। इसकी कैपिटल मैंने आपको बताया विलिनिस है, विलिनिस है। और विलिनिस जो है वो, ये स्पेलिंग चेक किया गलत लिखी हुई है, विलिनिस जो है वो baltic sea के किनारे पर स्थित नहीं है। बाकी दोनों देशों की राजधानियाँ जो थी वो baltic sea के किनारे पर स्थित थी। इसकी करेंसी यूरो है। OECD का ये मेंबर है। देखिए तीन में से दो जो है वो OECD के मेंबर हैं। यहाँ पे देखिए आप, जो latvia और Lithuania है दोनों OECD के मेंबर है। Estonia जो है वो OECD का मेंबर नहीं है। किन में से? बाल्टिक देशों में की बात हम कर रहे हैं अभी, ठीक है। और अगर हम बात करें तो इन तीनों देशों में जो भाषाएं बोली जाती हैं वो है हमारी इंडो यूरोपियन लैंग्वेज। और इंडो इन तीनों देशों में जो भाषा बोली जाती है उसे अगर एज ए होल हम बात करें तो वो इंडो यूरोपियन लैंग्वेज है। और उस इंडो यूरोपियन लैंग्वेज में से जो Lithuania की भाषा है जिसे हम कहते हैं लिथुआनियन, Lithuania की जो भाषा है लिथुआनियन, वो संस्कृत के सबसे ज़्यादा करीब है। दुनिया में जितनी भी भाषाएं बोली जाती हैं उन भाषाओं में क्लोजेस्ट टू द संस्कृत अगर हम किसी भाषा की बात करें तो वो लिथुआनियन है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये भी। तो हमने तीन देश देखे, Estonia, latvia और Lithuania. जनरली इन तीनों देशों के बारे में पता नहीं होता लोगों को, इन और इन तीनों देशों को ही कहते हैं हम क्या?
Baltic nation. Norway, Sweden Baltic देश नहीं है, ठीक है। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो आप इसको लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, यही मेरे लिए बेस्ट रिवार्ड होगा। अपना खूब ख्याल रखें, खुश रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद, जय भारत।